पैरों के चलने की आवाज़ आ रही थी। सैम अपने कमरे में बैठा हुआ ऑफिस का काम कर रहा था। अचानक से सैम के कमरे के बाहर वो आवाज़ बंद हो गई और उसका कमरा नोक हुआ। इतने को नोक नोक की आवाज़ और भी तेज़ हो गई। इधर सैम भी डर रहा था कि कौन है जो इतनी ज़ोर से नोक नोक कर रहा है। सैम ने बड़ी हिम्मत से दरवाजे को खोला तो वो क्या देखता है कि उसका बेटा निक बाफ रहा था और बहुत डरा हुआ था। निक ने कहा, पापा पापा वो। सैम ने कहा, क्या हुआ? तो निक ने उंगली की और कहा, पापा वो। और निक डरता हुआ सैम के पीछे छुप गया। सैम ने निक को पानी दिया और पूछा, अब आराम से बोल, क्या हुआ? निक ने बोला, पापा मैं माइक के साथ खेल रहा था। खेलते खेलते माइक के साथ मेरी लड़ाई हो गई थी। उस लड़ाई में मैंने माइक का मुंह दबा दिया था, जिससे माइक मर गया। निक की बातें सुनकर सैम सोच में पड़ गया, अब क्या करें। वो निक को कहता है, मुझे वहां पर ले चल जहां पर तूने उसे मारा था। निक उसे वहां ले जाता है। जब दोनों वहां पहुंचते हैं तो वो क्या देखते हैं, वहां माइक की लाश थी ही नहीं। आखिर वो लाश कहाँ गई और ये परिवार श्रापित कैसे बना? पार्ट टू देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।